Good morning, welcome to excel tutorial. इस tutorial में हम सिखेंगे, excel में filter data को आप कैसे copy कर सकते हैं, एक sheet से दूसरी sheet पर. Let's start. इसके लिए, यहाँ आपा next लोपर मैंने एक student data नम से excel file बना रखिये. इस file को जस्ट मुझे double click करके open रणा है. यहाँ आप देख सकते हैं, मेरे पास एक excel sheet है, जिसमें student का data store है. Like roll number है, student name है, student course है. मेरे पास यहाँ 25 students का data store है, जो की अलग-अलग program में registered है. जैसे आप देख सकते हैं, 1001 BCA में है, MCA में है, BBA और MBA programs में है. इस तरह से मेरे पास यहाँ data store है. अब मेरे requirement यह है, कि BCA के जितने भी student है, वो sheet 2 में आ जाए. मुझे एक list चाहिए, cable और cable BCA students की. तो इसके लिए सबसे बहले मैंने roll number पर click किया, data menu में गए, and filter. तो आप देख सकते हैं, filter आगा है, इस filter list से मैंने सभी को uncheck किया, और BCA student को select कर लिया, and okay. आप देख सकते हैं, BCA student का data display हो रहा है, इसके बाद यह data मुझे sheet 2 पर चाहिए, तो यहाँ से आप click करें, और drag कर लिया, तो यहाँ सारा data select हो जाएगा, इसके बाद आपको control C को press करना है, तो आप पर data copy हो जाएगा, और आप sheet 2 पर आकर इस data को paste कर देए, with the help of control V, तो आप देख सकते हैं, यहाँ जो data आ रहा है, वो cable और cable PCA students का है, से मेरी requirement ही है कि BBA का जो data है, sheet 1 से sheet 3 पर आजाए, तो इसके लिए वापस से हम filter change करेंगे, इस बार filter में मैंने BBA का selection किया है, और ओके, आप देख सकते हैं, BBA का data display हो रहा है, डेटा को click and track से आप selected है, control C, और sheet 3 पर आकर आप data को paste कर देए, control V की help से, control V, तो आप देख सकते हैं, जो data आ रहा है, उसमें cable और cable BBA का record डिस्प्ले हो रहा है, इस वीडियो के अंदर आपने देखा कि किस तरह से आप, आपके पास जो data है, उसमें selected data को कैसे एक sheet से दूसरी sheet पर display कर सकते हैं, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, तो इस वीडियो को आप Facebook, Twitter, Blogger पर share कर सकते हैं, आपको अगर कोई doubt है, तो clear करने के लिए आप मुझे मेरे email address और mobile number बे contact कर सकते हैं, फाइनली चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, थैंक यू फर वाचिंग माई वीडियो,